दिन पर दिन कोरोना प्रदेश में भयावह होता जा रहा है। पिछले तीन दिनों के मुकाबले आज कोरोना के नए केसों में लोगों में खलबली पैदा कर दी है। यूपी में कोरोना के केस तेजी से डबल हो रहे हैं। पिछले 24 घंटे में 6,411 केस सामने आए हैं। प्रदेश में अब एक्टिव केस भी बढ़कर 18,551 हो गए हैं, जिसमें छह लोगों की मौत भी हुई है। पिछले 24 घंटे में दो लाख बीस हजार चार सौ छियानवे सैंपल की जांच की गई थी।
इस समय होम आइसोलेशन में अठारह हजार एक सौ चौरासी व्यक्ति हैं और जो पॉजिटिविटी का रेट है प्रदेश का वो दो दशमलव नौ एक प्रतिशत है। कल प्रदेश में दो लाख बीस हजार चार सौ छियानवे सैंपल्स की जांच हुई और अब तक कुल मिलाकर नौ करोड़ चौवालीस लाख उनतीस हजार पाँच सौ तेरह सैंपल्स की जांच की जा चुकी है।
राज्य में कोविड के 6,411 नए मामले सामने आए हैं। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में गौतम बुद्ध नगर यानी नोएडा में सबसे ज्यादा 1141 केस सामने आए हैं। लखनऊ में सात सौ सत्तानवे तो वहीं गाजियाबाद में छह सौ तिरासी केस मिले हैं। गाजियाबाद में एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 2428 हो गई है। वहीं नोएडा में एक्टिव केस 3527 हो गए हैं। इससे पहले गुरुवार को 3121 कोरोना केस और शुक्रवार को 4228 नए संक्रमित सामने आए थे और अब सीधा 6411 केस। यूपी में कोरोना की तीसरी लहर दूसरी लहर से आठ गुना ज्यादा तेज है। दूसरी लहर में यूपी में पिछले साल 23 मार्च को 334 केस आए थे, जो 30 मार्च को बढ़कर 918 तक पहुंचे थे। इस बार तीसरी लहर में 1 जनवरी को कोरोना के तीन सौ तिरासी से 8 जनवरी को 6411 केस सामने आए हैं, यानी राज्य में केस की दर 16 गुना बढ़ी है। दूसरी लहर में एक हफ्ते में कोरोना के केस तीन गुना बढ़े थे। हालात खतरनाक हैं, मगर राहत की बात यह है कि संक्रमित के अस्पताल में भर्ती होने की दर अभी बहुत नीचे है। सात जनवरी के आंकड़े बताते हैं कि अभी राज्य में सिर्फ तीन सौ अड़सठ मरीज ही अस्पतालों में भर्ती हैं। दूसरी सुकून की बात यह है कि राज्य स्वास्थ्य विभाग का पोर्टल बताता है कि राज्य के अट्ठानवे प्रतिशत अस्पतालों में बेड खाली पड़े हैं। राजधानी लखनऊ में उपलब्ध बेड में से सिर्फ दो ही उपयोग में हैं, बाकी खाली पड़े हैं। यूपी में तीसरी लहर में कोरोना से पहली नवजात की मौत औरैया में हुई है। दस दिन पहले ही उसका जन्म हुआ था। वहीं प्रयागराज में भी एक बुजुर्ग की मौत हो गई है। महिला की उम्र पैंसठ साल थी। गाजियाबाद में नगर निगम के चार कर्मचारी संक्रमित मिले हैं। इसके बाद नगर निगम में बिना मास्क के एंट्री पर रोक लगा दी है। मेरठ में पिछले चार दिनों में कोरोना से तीन बुजुर्गों की मौत हो चुकी है। तीनों मरीज वो थे जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज ले रखी थी। फिलहाल कोरोना महामारी से जुड़े हर दिन के अपडेट के लिए बने रहें हमारे साथ और अपना मास्क जरूर लगाकर रखें।